पति ने जैसे कैसे करके SDM बनाया पत्नी को, लेकिन दिया धोखा। UPSC की तैयारी कर रही 135 पत्नियों को वापस बुलाया, हमें नहीं बनना हीरा ठाकुर। चलिए आपको बताते हैं पूरी क्या खबर है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। यूपी के बरेली में पदस्थ SDM ज्योति मौर्य पर पति Alok Maurya को धोखा देने का आरोप लगने का मामला सुर्खियों में है। दावा किया जा रहा है कि पत्नी की बेवफाई का यह अनोखा मामला सामने आने के बाद पतियों में हड़कंप सा मच गया है। ट्विटर पर यूजर्स दावा कर रहे हैं कि प्रयागराज में परीक्षाओं की तैयारी कर रही करीब 135 शादीशुदा महिलाओं को पढ़ाई बंद करवाकर वापिस ससुराल बुला लिया गया है और कहा है कि हमें नहीं बनना है हीरा ठाकुर। यूपी की SDM ज्योति मौर्य की खबर वायरल होने के बाद सोशल मीडिया पर पोस्ट और कमेंट की बाढ़ सी आ गई है। दावा किया जा रहा है कि अब कोचिंग में प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले पत्नियों को उनके पति का घर वापस बुला लिया है। कुछ ट्विटर यूजर्स का दावा है कि कोचिंग संस्थान के हब यानी प्रयागराज के करीब 135 शादीशुदा लड़कियों को उनकी पढ़ाई छुड़ाकर वापस घर बुला लिया गया है। दरअसल यूपी के बरेली में चीनी शुगर मिल की महाप्रबंधक जीएम ज्योति मौर्य, पीसीएस अधिकारी और प्रयागराज में सरकारी सफाई कर्मचारी Alok Maurya चतुर्थ श्रेणी का किस्सा जहांगीर हो चुका है। आलोक ने अपनी पत्नी ज्योति पर रिश्ते में धोखा देने जैसे गंभीर आरोप लगाए हैं। पति का आरोप है कि शादी के बाद उसे ज्योति को पढ़ाने में काफ़ी पैसा खर्च कर दिया। जब वह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UPPSC की परीक्षा में चयनित होकर अधिकारी बन गई तो उसने धोखा दे दिया है। आरोप है कि ज्योति ने यूपी के पीसीएस अधिकारी मनीष दुबे के संग रिश्ते बना चुकी है। उधर आलोक की पत्नी ज्योति मौर्य ने इन सारे आरोपों को दरकिनार कर दिया है। पीसीएस अधिकारी ज्योति ने कहा है कि सारे आरोपी की जांच मेरे ऊपर के अधिकारी कर रहे हैं। बहरहाल UPPSC की तैयारी कर रही अधिकारी बनने वाली SDM साहिब और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी Alok Maurya का मामला अब सोशल मीडिया पर खूब सक्रिय बटोर रहा है। 135 पत्नियों की फड़ाई छुड़वाने का दावा। जी हाँ दोस्तों, यह खबर आने के बाद से ही सोशल मीडिया पर हड़कंप सा मच गया है। सोशल साइट पर लोग तरह तरह के कमेंट लिखकर कभी आलोक तो कभी यूपी सरकार की अधिकारी ज्योति मौर्य का निशाना बना रहे हैं। इन दिनों सोशल साइट पर यह लिखा जा रहा है कि प्रयागराज में 135 लोगों ने उनकी पत्नियों को घर बुला लिया है, UPSC की तैयारी करवाने से मना कर दिया है। हमें नहीं बनना है हीरा ठाकुर, ऐसा कहकर पढ़ाई छुड़वा दी है उनकी। जब इस चीज़ की जांच की गई तो पता चला कि छात्राओं ने, टीचर्स ने सोशल मीडिया पर किए जा रहे दावों को नकार दिया है। खासकर विवाहित युवतियों ने कहा है कि ये सारी बातें सिर्फ सोशल मीडिया पर हैं, वास्तविक रूप से यह बात झूठी है, किसी ने नहीं छुड़वाई है पढ़ाई, सब अपने उसी तरीके से पढ़ाई में लगे हैं। यानी कि ज्योति और मौर्य की खबर आने के बाद सोशल मीडिया पर तो हड़कंप मच गया, लेकिन हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो दोस्तों अब ज्योति और Alok Maurya मामले में जो भी कोई खबर आएगी सबसे पहले हम वीडियो बनाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं, कमेंट करें। Thank you so much.